चांदी जैसा रंग है तेरा, सोने जैसे बाल, एक तू ही है धनवान गोरी, बाकी सब कंगाल। सर सर रुकिए रुकिए, ये क्या गाना गा रहे हो आप? यस, आप सही सुन रहे हो। It means figure of speech, जिसको हम क्या कहेंगे, आप ये जो लड़की देख रहे हो इसकी हम तारीफ कर रहा हूँ और उस तारीफ कर रहा हूँ जो शब्द मैं यूज कर रहा हूँ, चांदी जैसा रंग है तेरा, सोने जैसे बाल। तो यहाँ मैं जो कंपैरिजन कर रहा हूँ, जितने भी मैं यहाँ पे शब्द काम में ले रहा हूँ, इसकी कॉम्प्लीमेंट के लिए, इसकी तारीफ के लिए, that is called figure of speech. इन्हीं को हम क्या कहते हैं, figure of speech कहते हैं। ठीक उसी तरह है English Literature के अंदर literature को, पोएम को हम क्या बनाने के लिए, बहुत ही सुंदर बनाने के लिए जो वर्ड्स यूज करते हैं उन्हीं को हम बोलेंगे figure of speech. समझ रहे हो मेरी बात आप लोग? कैसे देखिए, a figure of speech is an expression used to make a great effect on your readers और लिसनर। आपका कोई भी लिसनर है, रीडर है, जो आपका इसके ऊपर पोइट्री का किसी भी चीज़ का जो आप एक्सप्रेशन दे रहे हो उसके ऊपर उसका इफेक्ट पड़ रहा है रीडर पे, लिसनर पे। It include making comparison, comparison हो, कॉन्ट्रास्ट हो, एसोसिएशन हो, एग्जिजेशन हो या फिर कंस्ट्रक्शंस हो, इनके ऊपर अगर जो लिसनर है, रीडर है, उसके ऊपर कोई चीज़ का इफेक्ट पड़ रहा है, it also gives a much clear picture of what you are trying to convey. ये आपको एक अच्छा, जो भी आप कन्वे करना चाह रहे हो, बताना चाह रहे हो, उसके ऊपर एक अच्छा इफेक्ट डालेगा। समझ गए? तो ये एक figure of speech है जो कोई, कोई भी जो English Literature है उसके अंदर जो हमारी पोएम है, कोई भी पोइट्री मान लीजिए, प्रोज मान लीजिए, इनको क्या करा रहा है, एक ये डेकोरेट कर रहा है, इसको एक सजाने के काम में हम जो भी वर्ड्स काम में लेते हैं, all these words are called figure of speech. Got it? Next, अब हम बात करते हैं हमारी one to one figure of speech की। तो first of all figure of speech है सिमिली। देखिए सिमिली होता है वो comparison is made between two different object having at least one common thing. आपको दो चीजों के बीच में जो कंपैरिजन मिलता है वो कंपैरिजन को हम क्या बोलेंगे, सिमिली बोलेंगे। कंपैरिजन का मतलब ये हो गया टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट होने चाहिए। इसमें आपको सो, लाइक और एज जैसे शब्दों का यूज किया हुआ मिलेगा। इसको हम क्या बोलेंगे, उपमा अलंकार। उसको उपमा दी गई है, यानी कि ठीक वैसे ही। समझे मेरी बात? ये आपको याद रखना है। सो मिल गया, लाइक मिल गया, एज मिल गया, और टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट होनी चाहिए, यानी कि जो दो अलग विस-, वस्तुओं के बीच में कंपैरिजन होना चाहिए। My sisters and I fight like cats and dogs all the time. मैं और मेरी सिस्टर और कैट और डॉग की तरह लड़ते रहते हैं। तो इनके साथ में यहाँ पे कंपैरिजन किया गया है, डायरेक्टली कंपैरिजन।
That is called simile. तो यहाँ पे ये क्या हो गया, स्क्रीन में क्या है, सिमिली है। Her voice is as smooth as silk, silk की तरह स्मूथ है, तो ये इसमें भी क्या हो गया, सिमिली हो गया। नेक्स्ट कुछ एग्जाम्पल्स देखिए यहाँ पे कि Honda cars, the Honda's ride is as smooth as a gazelle in the Sahara. Sahara जो मरुस्थल का नाम है, गेजल चिंकारा का नाम है, उसके समान स्मूथ है। Its comfort is like a hug from Nana, उसका जो कंफर्ट है वो नाना की तरह है, यानी कि हग करता है नाना, उसके जैसा है। ओके, तो यहाँ पे कंपैरिजन किया गया है, एज एज वर्ड्स आए हैं और यहाँ पे दूसरा आपका लाइक वर्ड आया है। ये जो वर्ड्स हैं ये आपको सिमिली बताते हैं। You can trust him, he is as straight as an arrow. तो देखिए यहाँ पे एरो के जैसे स्ट्रेट है, तो यहाँ पे एज एज वर्ड्स यूज किए हैं। His face as black as coal, coal के जैसा, कोयले के जैसा उसका चेहरा है वो ब्लैक है। ठीक है, तो यहाँ पे दोनों में कंपैरिजन किया गया है, तो that is also simile. My wife is as busy as a bee, जो मधुमक्खी है उसके जैसे मॉर्निंग में क्या रहती है, बिजी रहती है, तो उसका कंपैरिजन किससे किया गया है, ये। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से ये वाला क्या हो गया आपका सिमिली हो गया। तो सिमिली आई होप समझ आ गया होगा। नेक्स्ट आता है आपका metaphor. This is an implied simile, यानी कि ये भी छुपी हुई सिमिली है। Comparison is made between two different object without using the connective words like, as, then और रिजेंबल्स। रिजेंबल का मतलब होता है कोई चीज की शक्ल मिलना। इन वर्ड्स के बिना जो आप कंपैरिजन करते हो डायरेक्टली, तो वो क्या कहलाएगी, metaphor. My mom has a heart of gold, सोने जैसा हृदय है मेरी माँ का, सोने जैसा हृदय है यार, एक सोने जैसा नहीं है, सौ टका शुद्ध है, सोने की तरह है। तो उसका कंपैरिजन किया गया, माँ के दिल को कंपेयर किया गया है सोने से, that is metaphor. My friend's sister Payal is a night owl. Night owl है क्या, रात का उल्लू, यानी कि रात भर जग कर काम करते हैं, उसका मतलब कंपैरिजन किया गया है इसका इसके साथ में। तो ये जो आपको टिक्स जो है वो याद रखनी है। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। Rohit has a stone heart, भाई रोहित का तो पत्थर दिल है, वो किसी की सुनता ही नहीं है। तो पत्थर दिल का मतलब क्या हो गया, पत्थर के समान उसका जो हार्ट है, यानी कि उसके ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। Camel is the ship of the desert, ऊँट है वो जो डेजर्ट यानी कि रेगिस्तान का जहां, जहाज थोड़ा होता ऊँट, लेकिन ऊँट की तुलना की गई है जहाज से। जिस तरह से समुंदर में हम जहाज से जा सकते हैं, वैसे ही जो बड़े बड़े टीले होते हैं डेजर्ट के, रेगिस्तान के, उनके ऊपर से तो केवल केमल ही जा सकता है। The class is zoo, class को चिड़ियाघर बना रखा है आपने, यानी कि अव्यवस्था है, इसका मतलब उसकी तुलना की गई है क्लास की जू के साथ में। His heart is huge, huge मतलब बहुत बड़ा है उसका हृदय। The whole world is a stage, तुलना की है कि ये पूरा संसार है वो एक स्टेज है, ठीक है। शेक्सपियर के है ना सेवन एजेस ऑफ मैन, उसमें उसको दिया गया है अपना जो मनुष्य का जीवन है वो स्टेज बताया गया है, सेवन स्टेजेस ऑफ मैन। तो यहाँ पे पूरे संसार को एक स्टेज बताया है, तो ये आपकी क्या हो गए यहाँ पे सिमिली और मेटाफर हो गई। नेक्स्ट आता है आपका पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन में क्या होता है दोस्तों, giving human qualities to object और थिंग्स। कोई भी ऑब्जेक्ट होती है, कोई वस्तु मान लीजिए, और उसको एक जो लाइफलेस थिंग्स होती है ना, उसको एक ह्यूमन क्वालिटी देना, समझे मेरी बात, यानी कि makes non human things seems human, वो ऐसे प्रतीत होंगी, ऐसे सीम्स होंगी मानो कि वो एक खुद ऐसा कर रही है। जैसे the flowers dance to the wind, the flowers dance to the wind, फूल हैं हवा के आगे डांस कर रहे हैं, तो यहाँ पे डांस नहीं कर रहे हैं, हवा से वो लहलहा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए पर्सोनिफिकेशन, फ्लोर को एक क्या बना दिया है, लाइफलेस थिंग्स मानकर उसको एक ह्यूमन क्वालिटी दे दी है। The fire swallowed the entire forest, the fire swallowed the entire forest, आग ने पूरे जंगल को क्या कर लिया है, स्वेलो कर लिया है, निगल लिया है। आग ने थोड़ा निकला है, मुँह है क्या आग के, लेकिन आग से वो जलकर पूरा जंगल नष्ट हो गया, डिमोलिश हो गया है। तो यहाँ पे फायर जो है, फायर कैसे सीम्स हो रही है, यहाँ पे एक ह्यूमन की तरह हो रही है कि वह पूरे फॉरेस्ट को क्या होगी, निगल गई है। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स और देखिए। You should keep working hard, opportunity are knocking at your door. अरे दरवाजा खटखटाती है, अपॉर्चुनिटी दरवाजा खटखटाती है, हार्ड वर्किंग करते रहो। तो दरवाजा आप कहोगे कि मुझे तो आर एस बनना, तो आर एस आके आपके पास में खटखटाएगा क्या कि बंजारे में आ गया भाई आर एस, नहीं, यानी आपको अवसर मिलता है और उस अवसर में आप अधिक मेहनत करते हो और उसमें लग जाते हो। दैट इज आपका यहाँ पे क्या हो गया, पर्सोनिफाइड हो गया। Because I could not stop for death, he kindly stopped for me, क्योंकि मैं डेथ के लिए नहीं रुक सकता, डेथ है वो मेरे लिए रुक सकती है। इसका मतलब क्या हुआ, डेथ है ना वो क्या है यहाँ पे सीम्स ह्यूमन क्वालिटी, कि वो एक ऐसे लग रही है जैसे कि कोई ह्यूमन बीइंग हो और मैं उसके लिए रुक नहीं सकता, वो मेरे लिए रुक सकती है।
इस तरह से। Justice is blind and at times deaf, कानून अंधा है, कानून तो अंधा है नहीं, जो प्रोसेस है उसको हम कुछ बोल सकते हैं, बट जस्टिस इज ब्लाइंड, और कभी कभार ये क्या हो जाता है, गूँगा बहरा अंधा ये। तो यहाँ पे इसके बारे में जो दिए हैं, जो वर्ड्स दिए हैं, दैट इज पर्सोनिफाइड, समझ रहे हो ना दोस्तों। चलिए अब आता है आपका apostrophe. Apostrophe it is use to address, कोई भी चीज को आप एड्रेसिंग कर रहे हो जिसमें ओ, ओहो, ऐसे वर्ड्स जो है ना वो यूज होंगे। It is use to address someone who is absent और ऑलरेडी डेड, जो या तो वहाँ पे एब्सेंट है या वो पहले से क्या हो गया, डेड हो गया है। तो ऐसे जो वर्ड्स हैं, ठीक है, और उसमें आपको ये एड्रेसिंग वर्ड्स यूज किए जाएँगे। It can also be use to address an abstract quality और idea, even a non living object. यहाँ तक non living object, idea, quality, ये जो एब्स्ट्रैक्ट क्वालिटी है ना, इनका हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। जैसे O captain, O captain, our fearful trip is done, ये अब्राहम लिंकन के बारे में बोला गया, तो वो मरने के बाद में, यानी कि इसके अंदर या तो देखो इसमें देर खाना डेड, ऑलरेडी डेड हो चुका होगा या फिर वो वहाँ पर एब्सेंट होगा, तब हम उसके लिए जो वर्ड्स काम में लेंगे ना वो क्या कह लेंगे, एड्रेसिंग वर्ड काम में लेंगे, उन्हीं को हम अपोस्ट्रोफी बोलेंगे। तो यहाँ पे O captain, my captain, dear God, the very houses seem asleep. तो यहाँ पे dear God, O captain, O captain, these are क्या है, ये आपके अपोस्ट्रोफी हैं, ये एड्रेसिंग वर्ड है। नेक्स्ट आता है आपका एलिट्रेशन। देखिए एलिट्रेशन क्या होता है, अनुप्रास अलंकार। आपने सुना होगा कि चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी रात में चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खड़कियां, खड़कियों के खड़क से खड़कता है खड़कती हैं। आप कहो, आप कहोगे सर क्या बोल रहे हो आप? हाँ, यही तो क्या है आपके figure of speech हैं, और यही क्या है इसमें एलिट्रेशन है। एलिट्रेशन में आप लोग कॉन्सोनेंट साउंड है ना उसका रिपीटेशन सुनोगे, कॉन्सोनेंट साउंड का। चंदू के चाचा ने चय चय चय, खड़ा खड़ा खड़ में ख ख ख। तो वैसे ही इसके अंदर it uses similar phonetic sound in continuity to make an effect. This device is usually used to decorate the words with a musical, musical, lyrical और emotional effect, having the same first, यानी कि कॉन्सोनेंट साउंड में म्यूजिकल और लिरिकल, सॉरी लिरिकल है ये, लिरिकल जो है आप एक लय तरीके से आप बोलते हो ना लिरिकल में, चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को, इस तरह से, ठीक है। तो एक लय से कोई भी चीज आप एक लिरिकल में कोई भी चीज आप एक म्यूजिकल के साथ में उसको क्या करते हो, प्रोनाउंस करते हो, तो वो क्या कहेंगे उसको, एलिट्रेशन कहेंगे, यानी कि कॉन्सोनेंट साउंड को ध्यान रखना, साउंड उसमें कॉन्सोनेंट होगा। Sip should sleep in a set, से से से। Kiran's kids kept playing, कै कै कै। लिटिल लक्ष्मण लाइक लीची, ले ले ले।
क्या हो रहा है ये? कॉन्सोनेंट साउंड हो रहा है। और देखिए यहाँ पे आपको क्या बताया जा रहा है, rocky road, big business, kissing cousin, jumping jack, non no nonsense, tough talk, quick question, money matters. तो ये सारे क्या हैं आपके कॉन्सोनेंट साउंड के रिपीटेशन है। इनको क्या बोलेंगे? इनको एलिट्रेशन बोलेंगे। एलिट्रेशन में आपको सिर्फ क्या ध्यान में रखना है, कॉन्सोनेंट जो लेटर्स होते हैं, कॉन्सोनेंट जो साउंड होते हैं, किड्स, कॉट, फोनी पीपल, इस तरह से ये जो एलिट्रेशन है उसके अंदर कॉन्सोनेंट साउंड का आपका क्या रहेगा, रिपीटेशन रहेगा। ये आपको एक इंपॉर्टेंट बात दिमाग में रखनी है। कॉन्सोनेंट साउंड यानी कि वोवल साउंड नहीं, सिर्फ और सिर्फ कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन रहेगा। जिस तरह से आप देखिए एक मजेदार एग्जांपल्स देखिए यहाँ पे, good cook cook cookies as much cookies as could cook could cook cookies, आ रहा ना क्या क्या, my dear dear is dear, the captain could keep couldn't keep the man in the cabin, the rich man was so cheap that is was chilling, I forgot my flip phone but felt free, don't wage a war of words against the world, grass grow greener in the graveyard, गे गे गे। तो these are funny examples. और ये हम बोलते हैं ना एक टिंग, टंग ट्विस्टर होता है, ठीक है, टंग ट्विस्टर जानते हो ना, आपकी जो, अ, टंग है उसकी क्या करना, ट्विस्टिंग करना, यानी कि a good cook cook cookies as much cookies as good cook could cook cookies. ये जो है आप एक साथ इनको बोलोगे तो मजा भी आएगा और आपका जो है टंग है उसकी ट्विस्टिंग भी होगी। My dear dear is dear, ठीक है, इस तरह से ये आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना है, आपको देखना है इसमें आपकी जो एग्जाम है उनमें आपसे आपको ऐसे जो है पूछे जाएंगे। उसके बाद में आता है एसोनेंस। देखिए एसोनेंस के अंदर क्या करना पड़ता है आपको, repeat the same vowel sound. अब आपका क्या आ गया, वोवल आ गया, but start with different consonant sound. ये तो डिफरेंट कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो सकते हैं, बट रिपीट है वो सेम साउंड होता है। Jerry went here and there nowhere, Jerry went here and there nowhere, यानी साउंड जो निकलेगा वो जो है होंगे वोवल, बट इसमें कॉन्सोनेंट साउंड जो है ना वो डिफरेंट होगा। Jerry went here and there nowhere, bear is near but no need to fear, bear is near but no need to fear, how is your cow now. देखो यहाँ पे रिपीटेशन हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा? देखिए इनमें सिंपल सा आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे यहाँ पे जो कॉन्सोनेंट साउंड है यहाँ पे वो तो डिफरेंट होगा, बट वोवल जो है ना वो सेम होगा। जैसे कि Jerry went here and there, तो यहाँ पे ई ई ई आएगा नहीं आया, बियर नियर नी, तो यहाँ पे आ गया ई ई ई, हाउ, ठीक है, काउ नाउ ओ ओ ओ। तो ये ध्यान रखना, ये एसोनेंस की क्या है, पहचान है, आपको ऐसे आइडेंटिफाई करना है।
फिर नेक्स्ट आता है hyperbole. It is mainly use to make something look and sound lots better than actually is. कोई भी चीज़ को हम इसको एक से हिंदी में बोलेंगे हम अतिशयोक्ति, एग्जिजरेट किसी चीज़ के बारे में करते हैं, बढ़ा चढ़ा के कोई बात को हम बोलते हैं, बहुत बड़ी बात जब हम बोलते हैं, आई एम सो टाइट, मैं इतना थका हुआ हूँ, I could sleep for a week, एक सप्ताह तक सो सकता हूँ। तो ऐसा पॉसिबल है क्या? लगातार आप एक सप्ताह तक सो सकते हो क्या? बट ये एग्जिजरेट है। She is more beautiful than the moon and stars, वो इतनी सुंदर है, मून और स्टार्स जो है ना वो भी इतनी नहीं है। यानी कि जो ब्यूटीफुल इसके बारे में, सुंदरता के बारे में बखान किया जा रहा है, इतना बढ़ा चढ़ा कर एग्जिजरेट कर दिया है, तो that is called hyperbole. I have told you a thousand times about this, हजारों बार ये बोल चुका हूँ, तो हजार बार के बोला जा सकता है क्या ऐसा? नहीं। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने, I can smell pizza from a mile away, एक मील से किसी पिज्जा को आप स्मेल कर सकते हो क्या? नहीं। खुशबू बता सकते हैं क्या एक मील दूर? My dad is always working, my dad is always working, हमेशा काम करते रहते हैं। तो हमेशा का मतलब रात को नहीं सोते क्या? नहीं। एग्जाम्पल्स ऐसे हैं जो हाइपरबोल यानी एग्जिजरेट किए जा रहे हैं। That woman has no self control, that was the easiest question in the world. ये क्या था? इजीएस्ट क्वेश्चन था। तो ये ऐसा कभी होता है कि संसार में बहुत सारी चीज़ें हैं जो और भी ईजी ईजी होती हैं। तो कहने का मतलब ये सारे जो एग्जाम्पल्स हैं ये क्या कहे जाएंगे? हाइपरबोलिंग, एग्जिजरेट हो रहा है। किसी भी एग्जाम्पल के अंदर कोई भी चीज़ यहाँ बढ़ा चढ़ाकर बताई जा रही है तो वो क्या कहलाएगी? हाइपरबोल कहलाएगी वो। फिर नेक्स्ट आता है paradox. A statement that is contradictory in itself makes a reader to think, think in an innovative way. यानी आपको कॉन्ट्राडिक्टरी कहलाएगा कोई भी चीज। जिस तरह से आप एक उसमें डायलॉग सुनते हो फिल्मों में कि मुझ पर एक एहसान करना कि मुझ पर कोई एहसान मत करना, ठीक है, फिल्मों में के डायलॉग है ना, आप लोग एक बॉडीगार्ड फिल्म का डायलॉग कि मैंने एक बार जो कमिटमेंट कर दिया फिर मैं वो मैं अपने आप की भी नहीं सुनता। तो ये जो डायलॉग है यही तो आपको क्या बता रहे हैं, ये जो स्टेटमेंट है यही तो आपको क्या बता रहे हैं कि these are paradox. समझ रहे हो ना मेरी बात? I know one thing that I know nothing, ये देखिए एग्जाम्पल, इसमें कह रहा है कि I know one thing, मैं तो एक बात जानता हूं कि मैं कुछ भी नहीं जानता। तो ये देखिए बात कैसी हुई, यहाँ पे I know nothing, बहुत डीपली मीनिंग है इनका सोक्रेट की ये जो स्टेटमेंट है, आप इसको जब जैसे जान-, जानोगे, देखोगे, पहचानोगे तो आपको खुद को पता चलेगा। I know one thing that I know nothing, मैं तो कुछ नहीं जानता, एक बात जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता। You can save money by spending it, अरे पैसे को खर्च करके बचा जा सकता है क्या? नहीं। तो ये जो है ये पैराडॉक्स हो गया, यानी कि जस्ट ऑपोजिट स्टेटमेंट हो गया। This is the beginning of an end, ये उस एंड का बिगिनिंग है।
एंड का बिगिनिंग है ये। देखिए लग रहा है कि नहीं लग रहा आपको? तो ऑपोजिट जो स्टेटमेंट है, the second sentence is false, the first sentence is true. The second sentence is false, the first sentence is true. तो यहाँ पे ये दोनों क्या बन गए? ऑपोजिट बन गए। पह-, दूसरा सेंटेंस है वो झूठा है और पहला है वो सच है। तो ये पैराडॉक्स हो गया, यानी आपस में एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी जो होते हैं वो पैराडॉक्स कहलाते हैं। अब आता है आपका ऑक्सीमोरॉन। ऑक्सीमोरॉन में देखिए two opposite qualities are added to something. उसमें ध्यान रखना ऑपोजिट वर्ड्स जो हैं वो इसमें आएंगे और पैराडॉक्स में क्या आएंगे? स्टेटमेंट आएंगे। दो स्टेटमेंट है ना वो एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी होंगे और इसमें जो दो वर्ड्स है ना वो the comedian was seriously funny, funny और seriously, these two opposite words, these two are opposite with each other, समझ रहे हो ना, फनी है सीरियसली है। Do have, do you have the original copy, तो कॉपी होगी तो फिर ओरिजिनल कहाँ से हुई? आप बोलो ना भाई ये फोटो कॉपी, कॉपी, कॉपी का मतलब कोई भी चीज़ की कॉपी नकल हो गया, तो फिर वो ओरिजिनल कहाँ से हुई? तो the original copy. Parting is such a sweet sorrow, sorrow है दुख है, तो फिर वो स्वीट कहाँ से हुआ? पार्टिंग जो है विदा होना वो एक स्वीट सोरो। तो देखो दोनों यहाँ जो वर्ड्स हैं वो एक दूसरे की क्या हैं, ऑपोजिट हैं, एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी हैं, तो वो क्या कहलाएंगे आपके ऑक्सीमोरॉन कहलाएंगे। कुछ एग्जांपल्स और देखिए। Tomorrow is a working holiday, holiday है फिर वर्किंग का मतलब क्या हुआ? Anmol left the painting completely unfinished, completely unfinished, completely बता रहा है और इधर अनफिनिश्ड बता रहा है। This is just the false truth, सच बता रहा है, इधर झूठ बता रहा है। My sister and I had a friendly fight, अरे फाइटिंग होगी तो फिर फ्रेंडली किस बात की हुई? तो ये जो these two words हैं, ऑपोजिट वर्ड्स हैं, वो क्या कहलाएंगे? ऑक्सीमोरॉन कहलाएंगे। लिटिल बिट आपको थोड़ा देखना है। पैराडॉक्स में कंसिस्ट ऑफ ए स्टेटमेंट और a group of statement with opposite definition, while an oxymoron combines two contradictory terms to form a new meaning. यानी इसमें आपको पैराडॉक्स में स्टेटमेंट और ऑक्सीमोरॉन में टू जो ऑपोजिट कॉन्ट्राडिक्टरी वर्ड्स हैं उन पे ध्यान रखना। But because an oxymoron can play out with just two words, ये आपको ध्यान रखना है। ऑलमोस्ट आपको समझाने के लिए थोड़ा सा ये बता रहा है। The next one is irony. Irony के अंदर आपको देखिए बताता हूं, in which words are used in such a way that their intended meaning is different from the actual meaning. इसमें आपको ये याद रखना कि जो इंटेंडेड जो मीनिंग है वो एक्चुअल मीनिंग से डिफरेंट होता है।
समझ रहे हो ना मेरी बात? आप कोई भी बात बोल रहे हो उसका जस्ट उल्टा लेना। आजकल हम गाँव में बोल देते हैं ना कई बार कोई भी चीज़ का, तो उसका उल्टा अर्थ निकालते हैं। जैसे कि बोलते हैं ना कि यार डॉक्टर बीमार पड़ गया, तो डॉक्टर बीमार पड़ गया, भाई डॉक्टर कैसे बीमार पड़ गया, फिर डॉक्टर का का हुआ? यानी कहने का मतलब अरे है तो इंसान ही, डॉक्टर तो बीमार तो हो जाएगा, क्या दिक्कत है। लेकिन वो उसके ऊपर जो है हम कुछ ना कुछ, जैसे कि कोई भी व्यंग्य हम ला, ला रहे हैं ना, वो क्या कह रहा है आपका irony. It is a different meaning appearance in a reality. वास्तविकता में ये क्या है, एक अलग है, इसका अर्थ जो है वो अलग है, वास्तविकता है वो अलग है। If a fire station were to burn down, देखो यहाँ इसका जो एग्जाम्पल है ये देखिए, मतलब क्या हुआ कि जो फायर स्टेशन है वहीं जल गया, आग बुझाने वाला, तो फिर मतलब काहे का निकला, तो ये वाली क्या हो गई, फिर आयरनी हो गई। His mistakes will actually improve the team's situation, उसकी गलती से जो टीम की सिचुएशन इंप्रूव हो गई, मतलब उसकी गलती हुई और टीम ने पूरा अपने आप में क्या कर लिया, जो सिचुएशन है उसी को इम्प्रूव कर लिया। तो देखिए ये जस्ट क्या बन गई, फिर आयरनी बन गई। इसके कुछ एग्जाम्पल्स और हैं, जैसे यहाँ मैंने लिखा आपको कि she is tolerable but not handsome enough to tempt me, the cobbler's children have no shoes. ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनको आप अपने उसमें यूज कर सकते हो। तो ये all these are the example of irony. फिर आयरनी के कुछ टाइप्स हैं, जैसे कि वर्बल आयरनी, आप बोल कर कुछ चीज़ को उल्टा कर रहे हो। जैसे कि मान लीजिए आपके दर्द हो रहा है, आप डॉक्टर के पास जाके आए हो, या फिर, अ, आपसे कोई बोले कि दर्द हो रहा है, नहीं आप कहोगे नहीं नहीं मुझे मज़ा आ रहा है, तो ये एक वर्बल आयरनी हो गया। फिर होता है सिचुएशनल आयरनी, सिचुएशन क्रिएट होती है, यानी कि what happens is the opposite of what you expect. आप जैसे आपका एक छोटा सा बच्चा है, आपसे पैसे माँगता है, क्या करोगे, और फिर आप ही के लिए क्या लेके आता है, एक गिफ्ट लेके आता है, तो वो सिचुएशन एक आयरनी के रूप में क्रिएट हो गई। ड्रामेटिक आयरनी, इसमें ऑडियंस जानते हैं something that is the character don't, कि इसमें जो करेक्टर होता है वो करता नहीं है और उसको मान लेते हैं, वो क्या कहलाया आपका ड्रामेटिक आयरनी कहलाया। अब आता है अंतिम दोस्तों, पन आता है। पन के अंदर जनरली क्या होता है कि a pun is generally used in play where one word has two different, यानी कि एक अर्थ जो है, एक शब्द है उसके दो अर्थ निकलना। जैसे कि आप लोगों ने एक बेसिकली जो पोएम है वो पढ़ी होगी नोबल नेचर, तो यहाँ पे नेचर शब्द के दो अर्थ आ रहे हैं। It is use to create humour, humour को क्रिएट करने के लिए इसका पन का यूज किया जाता है, श्लेष अलंकार जिसको अपन बोलेंगे। Humour's use of words और डिफरेंट मीनिंग of the words और the same sound but different meaning is known as pun. Different जो अर्थ देगी, एक शब्द होगा और वो अलग-अलग अर्थ देगा। A bicycle can stand on its own because it is two tired. देखो यहाँ पे बाइसिकल है वो अपने आप में खड़ी हो सकती है क्योंकि इसके दो टायर हैं। तो देखिए यहाँ पे टू टायर्ड, टू टायर्ड, ठीक है। देखिए यहाँ अर्थ निकल रहा है बिल्कुल जैसे कि थकी हुई, ऐसे लग रहा है ना कि एक साइकिल है खड़ी नहीं हो सकती क्योंकि बहुत थकी हुई है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू टायर है, दो अलग अलग अर्थ निकल रहा है ना। ऐसे ही her cat is near the computer to keep an one eye on the mouse, an eye on the mouse. तो माउस का मतलब क्या हो गया, एक तो कंप्यूटर वाला माउस और दूसरा माउस आप जानते हो कि कैट है वो उसी के लिए बैठी है। तो एक शब्द जिसके टू डिफरेंट मीनिंग दे रहे हैं वो क्या कहलाता है, पन कहलाता है। तो दोस्तों इस तरह से I hope कि आपको समझ आया होगा। आपको शेयर करना, लाइक करना नहीं भूलना है। Thanks for watching.